Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए Current Affairs का मॉक टेस्ट यानी प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ। टोटल दस क्वेश्चन है इस पूरे वीडियो में और आपको सॉल्व करना है साथ में, और लास्ट में कमेंट करके आपका स्कोर सबमिट जरूर करना है। ठीक है, आपका क्या स्कोर है आप खुद को जज कर सकते हैं, आपकी तैयारी को अपना लेवल देख सकते हैं, आपकी तैयारी कैसी चल रही है। यदि आप दस क्वेश्चन में से आठ प्लस क्वेश्चन राइट करते हैं तो मैं समझता हूँ आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। यदि पाँच से कम आते हैं तो आपको तैयारी में थोड़ा और बेहतर करने की आवश्यकता है। ठीक है, तो आप इस टेस्ट को ज़रूर सॉल्व करिए। और मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके वहाँ पर फॉलो करके और बनाए गए Current Affairs वीडियोज़ बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा हिंसा पीड़ित महिलाओं की सहायता हेतु कितने वन स्टॉप सेंटर बनाए जाने को मंजूरी दी गई है? आपके पास ऑप्शन है option A hundred, B two hundred, C two fifty या डी थ्री हंड्रेड। आपको राइट आंसर बताना है, आपके पास चार सेकंड का टाइम है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हंड्रेड। देखिए दोस्तों, केंद्र सरकार ने हिंसा पीड़ित महिलाओं की तत्काल मदद के लिए नौ राज्यों में सौ अतिरिक्त वन स्टॉप सेंटर स्थापित करने को मंजूरी दी है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। और आप मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर सॉल्व करिएगा और इसका आंसर ज़रूर लिखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व की पहली माइक्रो फैक्ट्री किस देश में शुरू की गई है? आपको बताना है कि विश्व की पहली माइक्रो फैक्ट्री किस देश में शुरू की गई है। Option A Chhattisgarh, B England, C France या डी चीन। आपके पास चार सेकंड का समय है इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। चलिए, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। देखिए दोस्तों, विश्व की पहली माइक्रो फैक्ट्री ऑस्ट्रेलिया में शुरू की गई है। और आपको बता दें कि इलेक्ट्रॉनिक कचरे के सामान जैसे कि स्मार्टफोन और लैपटॉप को फिर से उपयोग के लिए मूल्यवान सामग्रियों में बदल सकता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। तीसरे नंबर का क्वेश्चन है, सेना में महिलाओं को किस प्रकार की भूमिका में छोड़कर अन्य भूमिकाओं में अस्थायी कमीशन दिया जाएगा? ऑप्शन है इंजीनियरिंग भूमिका, बी लड़ाकू भूमिका, सी संचार भूमिका या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। आपके पास चार सेकंड का समय है। राइट आंसर है बी लड़ाकू भूमिका। सेना में महिलाओं के लिए एक विशेष कैडर का निर्माण कर उन्हें कई क्षेत्रों में स्थायी कमीशन देने की योजना को अंतिम अंतिम रूप दिया जा रहा है और महिलाओं को लड़ाकू भूमिका छोड़कर बाकी भूमिकाओं में स्थायी कमीशन दिया जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है। चौथे नंबर का क्वेश्चन है, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा कौन से कार्यकाल के लिए हाल ही में पदभार संभाला गया? आपको बताना है कि जो रूस के राष्ट्रपति वर्तमान में व्लादिमीर पुतिन द्वारा कौन से कार्यकाल के लिए हाल ही में पदभार संभाला गया है? ऑप्शन ए तीसरे, बी चौथे, सी पांचवें या डी छठे। आपके पास चार सेकंड का समय है इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए।
राइट आंसर है बी चौथे। पैंसठ वर्षीय जो व्लादिमीर पुतिन को चौथी बार देश का राष्ट्रपति पद की शपथ दिलाई गई, ठीक है, तो चौथी बार इन्होंने प्रेसिडेंट के रूप में शपथ ली है। पाँचवें नंबर का क्वेश्चन है, राज्यसभा के नियमों में परिवर्तन हेतु निम्नलिखित में से किसके अध्यक्षता में एक एक समिति का गठन किया गया है? Option A Venkaiah Naidu, B Sambit Patra, C V K Agnihotri या डी अर्जुन तिल्हानी। आपके पास चार सेकंड का समय है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। राइट आंसर है ऑप्शन सी वी के अग्निहोत्री। ठीक है, देखिए दोस्तों, राज्यसभा के नियमों में परिवर्तन हेतु बनाई गई समिति की अध्यक्षता राज्यसभा के जो पूर्व महासचिव वी के अग्निहोत्री करेंगे और उसमें विधि मंत्रालय के सेवानिवृत्त संयुक्त सचिव आर एस धलेता भी शामिल होंगे। ठीक है, तो ऑप्शन सी राइट है, वी के अग्निहोत्री। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा जारी नए निर्देशों के अनुसार डिब्बाबंद उत्पादों में कुल एनर्जी की तुलना में ट्रांस फैट एवं सोडियम की एनर्जी की मात्रा 10 परसेंट अधिक होने पर उसे किस रंग में दर्शाया जाना चाहिए? ऑप्शन ए पीला, बी काला, सी सफ़ेद या डी लाल। आपके पास चार सेकंड का समय है इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। तो राइट आंसर है इसका डी लाल। खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा जारी नए निर्देशों के दिशा अनुसार जो है तो डिब्बाबंद उत्पादों में कुल एनर्जी की तुलना में ट्रांस फैट एवं सोडियम की एनर्जी की मात्रा 10 प्रतिशत अधिक होने पर उसे लाल रंग में प्रदर्शित किया जाना चाहिए। सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने शिक्षा के क्षेत्र में विदेश सेवा संस्थानों के माध्यम से राजनयिक सहयोग मजबूत करने का समझौता किया है? तो आपके पास ऑप्शन है ग्वाटेमाला, बी पाकिस्तान, सी रूस या डी चीन। आपके पास चार सेकंड का समय इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए ग्वाटेमाला। भारत और ग्वाटेमाला ने शिक्षा के क्षेत्र में विदेश सेवा संस्थानों के माध्यम से राजनयिक सहयोग मजबूत करने का समझौता किया है, तो यानी ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन है आठवें नंबर का, भारत ने लिबरेशन अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग ग्रां प्री प्रतियोगिता में कितने रजत पदक जीते हैं? आपको बताना कि भारत ने लिबरेशन अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग ग्रां प्री प्रतियोगिता में कितने रजत पदक जीते हैं। ऑप्शन ए तीन, बी पाँच, सी दो या डी आठ। आपको राइट आंसर बताना, बताने के लिए चार सेकंड का समय है। चलिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी दो। भारत के निशानेबाज गगन नारंग और पूजा घाटकर ने चेक गणराज्य के पिलसेन में लिबरेशन अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग ग्रां प्री प्रतियोगिता में 10 metre mixed air rifle team स्पर्धा में रजत पदक हासिल किए हैं।
नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी सीबीडीटी ने भारत और किस देश के बीच संशोधित दोहरे कराधान बचाव संधि को अधिसूचित कर दिया है? आपको बताना है कि सीबीडीटी ने भारत और किस देश के बीच संशोधित दोहरे कराधान बचाव संधि यानी डीटीएए को अधिसूचित कर दिया है। Option A Nepal, B Japan, C रूस या डी कुवैत। आपके पास चार सेकंड का समय है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कुवैत। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने सात मई 2018 को भारत और कुवैत के बीच संशोधित दोहरे कराधान बचाव संधि को अधिसूचित कर दिया है। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत ने राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए विश्व बैंक के साथ कितने मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? आपको बताना है कि भारत ने राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के साथ कितने मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन ए सौ मिलियन डॉलर, बी दो सौ मिलियन डॉलर, सी तीन सौ मिलियन डॉलर या डी पाँच सौ मिलियन डॉलर। राइट आंसर बताने के लिए चार सेकंड का समय है आपके पास। राइट आंसर है ऑप्शन बी 200 मिलियन डॉलर। देखिए दोस्तों, भारत ने 8 मई 2018 को राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए वर्ल्ड बैंक के साथ 200 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। तो I hope आप लोगों ने मेरे साथ ही पूरी क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे। तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, मैं सभी कमेंट रीड करूंगा। और जिसका टॉप स्कोर देखते हैं किसका रहता है, दस दस में से दस किसका रहता है। यदि आप आठ प्लस क्वेश्चन राइट करें तो आपका तैयारी बहुत बेहतर चल रही है, यदि आठ से कम करें तो आपको तैयारी करने की अच्छी आवश्यकता है। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी मदद हो सके। साथ ही आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे मैं मैथ्स की हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड करने वाला हूँ। Online Study Point ऑफिशियल के नाम से फेसबुक आईडी है, अपने फेसबुक सर्च कर लीजिए या फिर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पेज को। साथ ही Instagram पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे अपडेट्स आपको मिलते हैं। यदि टेलीग्राम नहीं है आपके पास तो प्ले स्टोर से टेलीग्राम ज्वाइन डाउनलोड कर लीजिए और आप लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे बहुत सारे Current Affairs की मैं PDF प्रोवाइड करता हूँ आपको। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।